राम राम फीजी में हिंदी चैनल पर आपका फिर्से स्वागत हैं फीजी में जादतर चौथी और पांचवी पीड़ी के गिर्मिटिया वन्शज मिलेंगे तीसवी पीड़ी के लोग बहुत कम बचे हैं जो हैं उनकी उम्र सत्तर से उपर होगी पर हमारी मुलाकात एक गिर्मिटिया के पुत्र यानि दूसी पीड़ी के वेक्ती से हुई जो शायद एक ही हो कोई और हो तो मुझे नहीं मालू अपने भाई बहनों में सबसे बड़े इनका जन्म तब हुआ जब इनके पिता की उम्र लगबग 40 वर्ष की थी 40 ये ये कवनंग साउ सिंगा टोका में रहते हैं आज उनकी कहानी उनहीं के जुपानी और साथ में हम एमिग्रेशन पास की जानकारी देंगे और उसकी खोज कैसे करें बतलाएंगे चलिए हमार भी अनल्शक में रहने सिंगा समक्न निल अनल्शक मोमीठीन ँविवाप यह बाच यह दाल है, यह खाता हम लोमा यह खाय जियातना, इस वे खिर्पा है, जमनों के लंबाय बड़ी से लिए लोगार दीजिए, अब जिए कि लोगार अमनों को अमरी आद्मिया कोई रही निए, सब मर देखें, सब खुलाग, हमार भाई हमसे चोटा-चोटा उटीनो और दीडाउ इत्वार रहिसान है भी खाय कोई ड्याइन को wa यह ब्यूता दीजिए। तो कि आद खांव मनेयातना कुलाग ज्डोता से लिए। अब खांब झाल में जंड़ाई को न्मन… इत्छ संड़ativa है, यह जिस हम समारी तों से लिए निए, सब में तों में लिए6 को वोट दाख लगे नहीं जाओ केज में, लडका लग रोज गुसाईये, नहीं जाओ कुदारी चलाए गाम गरम में, सोय बठी कुदारी लेके खेद हाँ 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 हमान नम सीता नाम अपिता जी का नाम? जगेशर आजा का नाम? जोखु रिड़र आजाया है कि सीता है अपिता GANGा जाने हैसा हमारा होड़ी प की नाम जाने है आम हेै हमारे बापके बपक नाम जोखु रा तर पर दोपर नमभा बॉट आरहा है व्हमार बाप यह आयए यह इह जगा है यह जगा किरमेट कमाई यह जगा जमीली यह जगा घर बनाई इस जगा हमरंक सब बाढगा यह परका पहार है तुम आप नही देखे हो जो सिता राम जी के घर के पास ही एक पहाड था, तो हम देखने निकल पड़े. इसके यहां पर काटी ने उपपर से पहाड, तेग उपपर गारते हैं, कमर में रस्सी बाना तरी. कमर में रस्सी बाना जाएं तरी. देज देज आते हैं, तो यहां पर इसके खल्या करा गये हैं, मत्टी को उठा के अधर लगया है, अधर लगया है. को बहार वहां पर कट आ है वाद. अगर दूसरा इसके पीछे में पेर के पीछे में एक पार वहां है. ऐसने बचान और बचा है वह तो बहुत बड़ा पहाड तो भी काटा गया है यह चले आर यह यहां आ पूरण देखा यह देख रहें कि लाइंद देखता है इसी रास्ते से गन्ना का आना जाना होता था, मेल तक जाते थे यही रास्ते से यहाँ पर लाइतों जाल में फटे आय के जया करो भगवन वांका हन्वाँ चुनलो पीजी वाचिया है चोपीजी देश लागे रे कुछा है च़ें गांजा थी आकान से पेस्ते से अबसाब वास्ते से यहो तो दो का आते हो ऊःस्तこれは कंपान गामेश रास्तों पुक्लीप काटी जो सफ़ रहा है पावल भुक्री अटकण था बसाटेव्क काटी नरही में अबसा खाई नहीं कि अटूलो, आपकलीप काटिन वर्ण मर्वर अश्ताया जाओ, काम करो। बढ़का बढ़का पाहड काटे कोई छेतिम जाएं, छेतिम कुलंबर लेगा करा हूए काम। हमाँ पिजाजी पाहड काटे जोने निस्टब जतने आदमें पाहड काटे, अवर्ण मत्ती भर बढ़के रस्तां पाटे हैं। मूर मेरा बढ़का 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 बना राना, जीन के कोई जिदे, मत्ती भर बढ़के लेने सब पाटे हैं। कतना सब अवर्ण हैं, कतना सब आदमी रहें। अरे बहुत दुख से गिर्मिट भैते हमने बढ़ा भाया है। अब जाएखने इठी हैं। आछे मैरा माररा भाया रुष्प, पहले रात कंवशन सब धूबका बढ़का बढ़का बड़का थाथयां। और टूरा बढ़का बढ़का थाथया। कोई थीक रहे कोई भेके हिंदुस्तानिक जरे कोड़ा लों कोई अठ्षानिक काम करा वे मारे उलों चाबक से मारे लाज से मारे तो फिर हिंदुस्तानि उसको नहीं मारते थे? नहीं, दुस्तानि नहीं मारते थे? उठे गोरा लों रफे पकरी घळ कराईगे चाब देने गोरा लों अमारे ना गोरा चल्की रहा जाती थे? अपन्राश कर अदने थे? ही जमीन आवाद है, तनल्राश काम काम ठे ल्व्यालाद है जमीन आवाद है इसने काम करो, आइसे है, तब हुआ से सुरुभ है, काम करे लगिन साधी बीबा करी लड़का, बत्या बें पर्वा, रास्ते हत्र सब बढ़ा, बाइल से हर चलाई, हम लों घोला साई चलाई, खुडपी मारी गन्ना क्रेटी हम लों करी जब बढ़ा हुए बढ़ा है बढ़ मना बना क्या मांगो हमास कमपनी हर बेजे हैंगा बेजे साब बेजे, उसे पाइसा काटे अप उलाई हम लों जोटो भो मरे लों जोटो पहिए हम लों कुछ नहीं राजा जोटो आपको गराँ, इस प्रिट पालो नहीं लोगए राजा कुछ नहीं राज, उसे भाम लों बच्छेबूए पतना ने टेंस्यान के चंडिसें रोच के रहा पहले टेंपे, पिरास्ते आसे वर्षे वर्षे अभी ज़सी पजा होगे, पहले पजा कहे रहा, गरीब रहें सब, एक पजामा पढ़ जा उसकी लगा लगा पायर करें, पजामा सर्ट नहीं खरी पहले, बहुत सस्थार है अरे बहुत तकलीव से पली ने आई हिंदिस्तान पिजिने, जब घुर्मुटिया खलाजब हमने मुपपालों के संग होईया, चबसे हमने दुख नहीं काता हमने अभीले शुके शुके शुके, गाई चववा सब रहा, दाई, दू, माटा, जीव, सब बनावा जातला, सब जीव ने खाम, काई चववा फ़्या है, जीव डाए, दाई बांतला,। यूर्मुट तू को मिर्यान मिल्के शोड़ों के। ध़न को मिल्के नियमाचाव सब तोग जो दूबेखे गार, मैं भॉट भारी रहे, यिकह। अपन धर के साफ चीज रहे, बद बनाए लो, खाय लो, बद चीज ओना खाय प्येक स्थुक्रा साफ इस्कूल बन के सब कुछ बन के सब कुछ को पर जाए लगा हम लो अपना बनाए लो, आपनान, जना लो, बाज़ा लो खाय जलो , आपनाव को बेजी देश लागे, है सुहनवां, कहनवा, सुननो बीजी वाचिया इस आपनाने लोट लोगा डेशते, भपा हम रहे, हम रहे हमें, काहिए लोट है अटीगाया प्रच्छा लगे नहीं है रहाँ उमार भपणा अहे हमार मया है भी पीजी पैदा भये पैदा भये पैदा भये तफसादी बिपा भया तो हम पैदा भया हम पीजी देश लागे है सुषनेवा कहनों चुनलों पीजी बाचिया हम तो थोड़ा बड़ा हजी आदे रिश्कूल जागा, हम खाली तीने साल इस्कूल गया, तीन साल खाली पड़ा, फिर छेते में बपा लोग गन्ना काटे उलों चले हम घरे रही घरे रही गाई तो हम देखी हमार भाईया लोग भाईया लोग साब इस्कूल पढ़ीं, उलो हम जाने उटेम दुख काटा थोड़ा, जब अवादे की और तकलीव नहीं रही रही तो हम उमर आपके जब? उटेम बजाए आठ नव साल के रहा हम हम ऐसे, कब से आप खेती में? हाँ, खेतीम काई तो आप देख ली बांदे, अतना कर लेता रहा हम, हर उटेम नहीं चला हम चला उटेम आप देख लेगा, कोई नहीं पढ़ाई सहा है यह भी जिया वे आपन बनाई हैं अभी पिच्चे को सरकार मदद करी तब इसको बड़ा बनाई है सब तिजी गेलर का रूंख़बड़की का माशव बनेगी अस समें कुछ गोरा लोग भी इसको मेरा गोरा नहीं रहा हमार जानद में गोरा नहीं रहा है सब तिजी देश लागे है सुहनवाँ कहनवाँ चनलो बीजी बाचिया घरे बढ़ता है से तिजी बीजी चला रहे हैं लोग देखा करता बस यह करता अभी खरे पहले हम लोग इतना गेंग रहे हैं बुद्धा रहें कि हमा समध्या कोई रही नहीं कि किसमें बाच के लडकाल आ लगा है लगोना हम में प्या souvent कि लडकाण है अषर किसमें पहले हैं जब लग कोई सूते नहीं नहीं जाए जब सच चला जाए तब जाए सूते आपका नाम राम रती और पिता जी का नाम पता है अवा पिता जी का नाम रामेसर है यहीं जाए पितालियम् है जाए अजिए लुख सब लेक्त के दस्तन आपका मेरा भीजी दूनख माजी ऐस भीजि वाची यहीं जाए है हूँ, बामस्ता हम इसे था सफरे न भी, सब और जाये हिंडु दानू जर्मिंतिë रवा जाये, आफं यहाई कंद अब अपंने आप भी यह ख्तर दूजा छिन हटत चाफा करो, बामस्ता ही साफा करो, तब लाथ ही भाण थान के, तब पुजा करो... बड़ा श्कुवा पर्पन, पूजा करो, सब लड़का पतो बठूर की. कुछ गीत गाते थे, गाना गाते थे गिरमिटी अगा? काफी इंदुस्नाने, काफी अजन गावते ने, कवाली गावते ने, आपां चिलली काई इन इंडिया थे. अपको कुछ पिताजी से कुछ बेहल डि Rice give it up Đi K 그 Chi da कपरी सब काम पहमार कावन करीटर्फी काम करीते व्ल 우리가 है इक गाना गाई ए आपलो गाना, गाना में गन्देने, कौन गाना गाई है.. जितनी जानकारी सीता राम जी ने दी उस आधार पर हमने इनके पिता के एमिग्रेशन पास का खोच किया आप भी फोलो करिए गूगल सर्च एंजिन पर जाकर गिर्मिट.org टाइप करें और सेलेक्ट करें हम गिर्मिट.org वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे सबसे उपर तीसरे टेप को सेलेक्ट करें एक लिस्ट खुलेगा नीचे स्क्रोल करें और लेटा जे पर क्लिक करें जे का लिस्ट खुलेगा सबसे पहले दिया गया है गिर्मिटिया का नाम दूसरा है पिता का नाम तीसरा जहाज का नाम जिसमें वे आये थे और आखरी है उनके एमिग्रेशन पास का नमबा यहाँ सर्च के लिए फील्ड है जिसमें हम जगेश्वर टाइप करेंगे कभी-कभी अलग-अलग स्पेलिंग टाइप करके देखना पड़ता है यहाँ एक जगेश्वर है जिसके पिता का नाम है जोखु हम इस कॉंबिनेशन के डिटेल्स को जहाज का नाम और एमिग्रेशन पास नमबा लिख लेंगे अब वापस होम पेज पर चलते हैं और नीचे स्क्रोल करके एक केटेगरी सेलेक्ट करते हैं मैंने सर्च बाइ अर्राइवल डेट सेलेक्ट किया है यहाँ पास नमबा लिस्ट चेक करेंगे और नीचे स्क्रोल करेंगे जब तक की पास नमबर का वहा रेंच नहीं आ जाता जिसमें 46707 होगा यह रहा शिप का नाम मुतला 2 अब इसी लाइन में व्यू ओन लाइन पर क्लिक करेंगे या हमें उस साइट पर ले जाएगा जहां सभी एमिग्रेशन पासस के माइक्रो फिल्म्स है यह है एमिग्रेशन पास नमबर फोर्ड एरो पर क्लिक करने पर हम अगले पास पर जाएगे 46468 अभी भी 46707 तक कई पासस है तो हम इस करसर को ड्रेग करके अनुमानन वहां तक ले चलते हैं जो 46707 के नजदीक होगा 46699 खुला अब फोर्ड एरो पर क्लिक करते रहेंगे जब तक की हमें हमारा पास नमबर नहीं मिल जाता ये रहा 46707 अब डीटेल्स देख लेते हैं नाम जगेश्वर फादर्स नेम पिता का नाम जोखु एज उम्र 24, 24 डेपो जहां उनको भरती किया गया था गोरकपूर अकेले आये थे डिस्ट्रिक्ट यानि जिला है बस्ती जहां के ये थे थाना यानि वहां का नज़्दी की पूलिस स्टेशन जो है दूधारा गाउं मोहले का नाम काहता काम करते थे खेती का ज्यादा तर लोगों के पास में यही ओक्यूपेशन मिलेगा चाहे उन्होंने कभी खेती ना की हो हाइट फाइव फीट सेवन इंच जहाज मुतला दो कलकत्ता से चला 20 जुलाए 1911 को फीजी पहुँचा 18 अगस्त 1911 को यह स्टीम शिप था इसलिए एक महिने में पहुँच गया पाल वाले जहाज को तीन महिना लग जाता था यह सर्च आसान था कभी-कभी समय भी लग जाता है खास करके जब एक जैसे नाम हो पिता का नाम भी एक जैसा हो किस गाउं से आए उसके बारे में मालूम नहीं हो यहाँ फीजी में उनको किस एस्टेट पर भेजा गया उसके बारे में पता नहीं हो और कभी-कभी तो एमिग्रेशन पास में भी डीटेल्स गलत लिखवाए गए होंगे किसी कारण वश इसलिए अच्छा हो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकठा कर लें घर में कोई पुराने डॉकुमेंट्स हो उसको भी देख लें और जो भी इन्फोमेशन मिल जाए आपको जो भी जानकारी मिल जाए उसको नोट कर लें और तब सर्च आरम करें आप नेशनल आर्काइव्स और फीजी के स्टाफ से भी मदद ले सकते हैं गूगल मैप में भी आप जगह देख सकते हैं हमें गाउं तो नहीं मिला शायद नाम बदल गया होगा पर दुधारा का पुलिस स्टेशन मिल गया यह है गोरकपुर जहां उनको डेपो में रखा गया और वहां से फिर उनको भेजा गया कलकत्ता ट्रेन में और कलकत्ता से स्टीम शिप से वे पहुँचे फीजी इसके बाद मैं नेशनल आर्काइव्स औफ फीजी गई सोचा आपको ओरिजनल पास भी दिखा दूँ ओरिजनल आर्काइव्स के रेकोर्ड में ही रहता है आप उसका फोटो कोपी बनवा सकते हैं फिर मैंने जेनरल रिजिस्टर भी चेक करवा लिया जिससे ये तसल्ली हो जाए ये कॉन्फिडेंस हो जाए कि एमिग्रेशन पास सही है This is the General Register of Indian Immigrants, this is volume 8 This is actually eighth volume of 9 It contains all of the names of the Indian immigrants that came in during the indenture period So the indenture period was from 1879 to 1916 we're looking for immigration pass number 46707 and these immigrants came on I think it's pronounced Muttla, Muttla number 2, 1911 so there's a whole list here so 46707 is Jageshwar Choko 24 years old male and the employer is CSR company and he went to Kavanangasaw so there's nothing else here on whether he got married usually if they married during that period you'll register here if they return to India or they passed away so if there is a red mark they had repatriated if there is a black line across their name they died so this gentleman he was actually alive right throughout the period that he served so there's nothing else not even a marriage so he was 24 during that time and if we had a official document we had to check it out which has been confirmed by the father's name because Jageshwar Bolchal's language was changed by Jageshwar सिता-談ब जी के मेरिश सरटिफिकट जो हिंदी में है मैं इन्यभी पीता का नाम जगेश्वर लिखा है पिर में सीता राम जी के पास दोबारा गई कवनंग साओं उन्हें उनके पिता का एमिग्रेशन पास देने अच्छा हम आपके बापा के उल आया है, एमिग्रेशन पास हुआ हुआ बाद लाए हुआ हुआ रहा हुआ उसमें लिखा लोई से अपना अच्छा आपके बपा के नाम जगेश्वर है। जगेश्वर उसके बपा के नाम जोखु और वो जब 24 येस के रहा चोगी साल के तब आईस। अब लिखाने सब के ना यतना मुलुकाईने सब के ना मुआ लिखान होई। अब हम लुए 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 हम जब भुप मार के दिलों के पीजी प्रीज जिन अगने वो तकलिफ काटे नो लो अब ज़का लोंग पढ़िए जयान देने सब लिखाने सब चीज हम को पीजी देश लागे रे सुहनवा कहनवा सुन लो पीजी वासिया हम को पीजी देश लागे रे सुहनवा कहनवा सुन लो पीजी वासिया अर फुसलाईन तब पिगल गए और पहुच गई निकलकत्ता रही पहुच गई निकलकत्ता और घेरा के भीतर बंद करिन तब फेक के बैठे पत्ता कौन जाल में आए फसे हैं दया करो भगवनवा कहनवा सुन लो फी जीवासिया हम को फी जी डेश लागे रे सुहनवा कहनवा सुन लो फी जीवासिया हम को फी जी डेश लागे रे सुहनवा कहनवा सुन लो फी जीवासिया